बहुत पुरानी बात फुरफुरी नगर में एक चुड़ैल का साया था। वह रात को आती और घर का दरवाजा बजाती, जो भी दरवाजा खोल देता उसे पकड़ कर ले जाती थी। फुरफुरी नगर में दो दोस्त रहा कर देते हैं, एक का नाम मोटू था, एक का पतलू। पतलू मोटू से बोलता है,
आजकल अपने गांव में बहुत ज्यादा ही इस चुड़ैल का साया बढ़ गया है, तुम अपना ध्यान रखना और अपने परिवार का भी ध्यान रखना।
मोटू बोलता है,
हाँ भाई, मैंने भी सुना है जॉन के लड़के को वह चुड़ैल उठाकर ले गई।
ऐसे ही कुछ दिन बीत जाते हैं। एक दिन पतलू के मामा का फोन आता है कि तुम्हारी नानी की तबीयत खराब है। फिर पतलू मोटू के पास जाता है। पतलू मोटू से बोलता है,
सुनो भाई, मैं कुछ दिन शहर से बाहर जा रहा हूँ, तुम अपना ध्यान रखना।
मोटू बोलता है,
ऐसा क्या हो गया जो तुम्हें शहर जाना पड़ रहा है?
पतलू बोलता है,
मेरी नानी जी की बहुत ज्यादा तबीयत खराब है।
पतलू शहर चला जाता है। एक दिन की बात है, रात का समय था, मोटू सो रहा था। बाहर से उसे घर के दरवाजे खटखटाने की आवाज आती है। मोटू की नींद खुल जाती है। वह चुड़ैल थी। चुड़ैल पतलू की आवाज में बोलती है,
भाई मोटू गेट खोलो।
मोटू को लगता है कि पतलू आया होगा। मोटू दरवाजा खोल देता है और अपने सामने चुड़ैल को देखकर घबरा जाता है। फिर चुड़ैल मोटू की गर्दन को काट कर ले जाती है। ऐसे ही कुछ दिन बीत जाते हैं। पतलू शहर से लौटता है। पतलू अपने दोस्त को पूरे फुरफुरी नगर में ढूंढता है पर मोटू उसे नहीं मिलता है। फिर पतलू घसीटाराम के पास जाता है। घसीटाराम से पतलू पूछता है, मेरा मोटू कहाँ गया? घसीटाराम बोलता है,
तुम्हारे मोटू को कुछ दिन पहले एक चुड़ैल उठाकर ले गई।
यह बात सुनकर पतलू बहुत उदास हो जाता है। पतलू बोलता है,
वह चुड़ैल मोटू को कहाँ पर लेकर गई?
घसीटाराम बोलता है,
वह चुड़ैल मोटू को पास की गुफा में लेकर गई है।
फिर पतलू जंगल में से होकर जाने वाले रास्ते से उस गुफा में पहुंचता है। पतलू गुफा में मोटू को ढूंढता है पर उसे मोटू नहीं मिलता। पर उसे ऐसा करते हैं चुड़ैल देख लेती है। चुड़ैल बोलती है, आज मेरा शिकार खुद चलकर मेरे बिल में आया है। पतलू बोलता है,
मैं मेरे मोटू को लेने आया और मैं मोटू को लेकर ही जाऊंगा।
चुड़ैल बोलती है, ऐसा नहीं हो सकता, मैंने मोटू को मार दिया।
मोटू पतलू की दोस्ती को देखकर चुड़ैल को बहुत खुशी होती है। चुड़ैल बोलती
तुम्हें अपना मोटू वापस चाहिए ना तो तुम्हें मेरे एक सवाल का जवाब देना होगा, जिससे मेरी मुक्ति भी हो जाएगी और तुम्हें तुम्हारा दोस्त भी मिल जाएगा।
है। पतलू बोलता है।
कैसा सवाल इससे मेरा दोस्त मिल जाएगा ना मुझे?
चुड़ैल बोलती है।
हाँ, मेरा सवाल का उत्तर दो, ऐसी कौन सी चीज़ है जिसके आंखों में उंगली डालने से वह अपना मुंह खोल देती है?
कुछ देर पतलू सोचता है, फिर पतलू बोलता है।
ऐसी बस एक ही चीज है, उसका नाम है कैंची।
यह जवाब पतलू का बिल्कुल सही था। जवाब पाकर चुड़ैल बहुत खुश होती है। उसको सवाल का सही जवाब मिल गया था, इससे चुड़ैल का मोक्ष हो जाता है। कुछ देर बाद चुड़ैल वहां से गायब हो जाती है। चुड़ैल के गायब होते ही चुड़ैल का जादू टूट जाता है और मोटू वहां पर आ जाता है। मोटू को देखकर पतलू बहुत खुश होता है। इसी के साथ कहानी खत्म होती है। आपको कहानी पसंद आई तो कृपया करके लाइक करना और सब्सक्राइब भी करना। Thank you for watching, bye. कल मिलते हैं इसी ही एक नई कहानी के साथ।